कि अज़िए बाक्स वहां पे खतम हो गए तो बच्चों के प्रति यौन अपराध होता है उनके साथ सेक्स्वल एव्यूस होता है उसके लिए जो कानून बने हैं एक तो उनकी जानकारी बच्चों को देना और सिक्षकों को देना और दूसरा इनका जो भावनात्मक पक्ष है कि कानून का उप्योग तो बाद में होगा बच्चे से बच्चे कैसे टीचर कैसे सचेतर है जो बच्चों को इस प्रकार के यौन अपराधों के होने से उनको बचा सके किन बिंदूओं को पालकों को ध्यान में रखना चाहिए जो अपने बच्चों को इस अपराधों में पढ़ने से या होने से बचा सके तो इस प्रकारिसाला का प्रमुक उद्देश से जो बच्चों का भावनात्मक पक्ष है कि वो फैमली से अटेच रहें वो चीजों को स समझें ताकि उनके साथ क्या सही हो रहा है क्या गलत हो रहा है वो उसके साब से समझ के बापने पालकों को बाट सके समझ सके कि पालकों का उनके जीवन तो यह जो विभीन प्रकार की समस्याएं बच्चों के जीवन में है उसका मनोवग्यानिक कारण क्या है उसका भावना अत्मक पक्ष पर ये राश्टी बाल आयोगे प्रयोग के तौर पर चतिस गड़ में अभी दो जीलो में दो दिन का वर्कसाप आयोजीत किया जिसमें हम चाहरे हैं कि बच्चों को धीरे-धीरे क्योंकि किसी भी अपराद से होने से जादा अचा उसका बचाव भी तो यही है किसी किर्ग इन्स्ट स्थर्फ टुड्ष डिए अर्योजीत की किसी बचावार इसके बचल्बए कर तो कर दो dal जोजीत को छीज़स्टाटग गल्चूजीए गोरेको डोजीज़स, क्योजीए थे इसकी अर्योजेटरों किसी अर्योज़स, अपराद देनिए बच्त्न किर